अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome in this video. और ये वीडियो है how to avoid the pitfalls in the journey of entrepreneurship. अच्छा, pitfalls क्या होते हैं? आप जब गेम खेल रहे होते हैं तो गेम के अंदर जैसे जैसे डिफ़िकल्टी लेवल बढ़ता चला जाता है, कोई बहुत ही हिडन, कोई बहुत ही अनसर्टन, अनसस्पेक्टेड किस्म का कोई प्रॉब्लम आ जाता है, कोई इशू आ जाता है, कोई डिफ़िकल्टी, कोई ट्रैप आ जाता है और आप उसमें फंस जाते हैं। So that's called a pitfall. Entrepreneurship excite बहुत करती है, लेकिन Entrepreneurship में चाहे आपने अगेन वही बिजनेस वेंचर क्रिएट करना हो, एग्जिस्टिंग बिजनेस बाय करना हो, फ्रेंचाइज लेनी हो या फैमिली बिजनेस ज्वाइन करना हो, कुछ डेडली मिस्टेक्स होती हैं इस पूरे प्रोसेस के अंदर जिसको हमें अवॉइड करना चाहिए और हम कुछ सोल्यूशंस भी आपको प्रोवाइड करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कुछ डेडली मिस्टेक्स की जो कि एंटरप्रेन्योर्स कर लेते हैं। Number one, lack of managerial skill. आप आइडिया बहुत अच्छा कंसीव करते हैं, आपकी प्रोडक्ट, let us suppose आप इंजीनियर हैं और आप प्रोडक्ट डिज़ाइन बहुत अच्छा करते हैं, आपकी प्रोडक्ट डेवलपमेंट बहुत अच्छी है, लेकिन अगर आपके अंदर मैनेजेरियल स्किल्स अच्छे नहीं हैं तो business is all about managing your financial, your human और your intellectual capital. सो इसीलिए बाज़ औक़ात लोगों के अंदर मैनेजेरियल स्किल्स बहुत अच्छे नहीं होते, बहुत डेडली मिस्टेक है। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, लैक ऑफ एक्सपीरियंस। आप कभी भी ओवर कॉन्फिडेंट ना हो। आप अभी मार्केट में जाने वाले हैं, ख़ास तौर पर अगर आप अपना एक नया वेंचर क्रिएट कर रहे हैं, इवन अगर आपने फैमिली बिजनेस भी ज्वाइन किया है तो अभी आपने ज्वाइन किया है, अभी आपको कुछ अरसा लगेगा वहाँ पर एक्सपीरियंस हासिल करने में। सो, कभी भी ओवर रिलाई ना करें, ख़ास तौर पर जब भी आपने बिल्कुल नया बिजनेस स्टार्ट किया हो। लैक ऑफ लैक ऑफ एक्सपीरियंस भी एक बहुत बड़ी मिस्टेक है जिसमें आप फंस सकते हैं। उसके बाद पुअर फाइनेंशियल कंट्रोल्स, चूँकि इनिशियली वेंचर छोटा होता है, ख़ास तौर पर ये फैमिली बिजनेस में भी होता है, आप मिक्स कर देते हैं बिजनेस के फाइनेंशियल और फैमिली या अपने पर्सनल फाइनेंशियल्स को। आप बिजनेस से पैसा विड्रॉ कर रहे हैं और आप उसके बारे में कोई जिसे कहते हैं परवाह नहीं करते कि आपका पैसा है या आपके इन्वेस्टर्स का पैसा है या बिजनेस का पैसा है, और आप अपनी ज़रूरत के तहत जब चाहें वहाँ से अपना बिजनेस पैसा जो है वो विड्रॉ कर रहे हैं। ये इसी तरह ख़ास तौर पर अगर आपके एम्प्लॉयज़ हैं और वो आपको आके रसीट्स दिए जा रहे हैं और आपको मालूम नहीं है कि उन रसीट्स को काउंटर चेक भी करना है, आप अपने बैंक अकाउंट को अच्छे से नहीं समझते, तो ये जो पुअर फाइनेंशियल कंट्रोल्स हैं ये तो फॉर श्योर आपके बिजनेस को बहुत बड़ा फाइनेंशियल सेटबैक दे सकते हैं।
फिर हम बात करते हैं वीक मार्केटिंग एफर्ट्स की। आप समझते हैं कि आपकी प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी है, सो इसलिए ये लाज़म बिकेगी। आपके पास आइडिया है या आपके पास प्रोडक्ट है या आपने आ, कोई भी ट्रेडिंग करनी है, at the end of the day आपको उसके लिए एक एफर्ट पुट करनी पड़ती है। आपको अपना ब्रांड बनाना पड़ता है, आपको सप्लायर्स के साथ अपने ताल्लुकात अच्छे रखने पड़ते हैं, आपको प्राइसिंग करनी पड़ती है, आपको एडवर्टाइजिंग एंड प्रमोशन करनी पड़ती है। अगर आप अपनी मार्केटिंग में वीक हैं और मार्केट में आके एक बज़ क्रिएट नहीं कर पाए तो भी आपके लिए काफ़ी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। फिर उसके बाद आ जाता है कि failure to develop a strategic plan. आपके पास एक स्ट्रेटेजिक प्लान ज़रूर होना चाहिए। स्ट्रेटेजिक प्लान से मुराद हम क्या ले रहे हैं? मिसाल के तौर पर आपने कहा कि ये मार्केट है, इसमें हम प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे। अगर ये मार्केट जिसमें आपने प्रोडक्ट लॉन्च की है, ये इस मार्केट में आपको कामयाबी नहीं मिली, then what is the plan B? Likewise आप किस मार्केट में अपना कारोबार नहीं करना चाहते, कौन आपके कंपेटिटर्स नहीं है। इनिशियली जो कि आप एक अगर ख़ास तौर पर आपका एक न्यू वेंचर है तो इनिशियली आपने किस कंपटीशन को अवॉइड करना है? क्या आपने फ़िलहाल क्वालिटी कंपटीशन को अवॉइड करना है, प्राइस कंपटीशन को अवॉइड करना है? ये सारे स्ट्रेटेजिक डिसीजंस हैं। अगर आपकी स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट अच्छी नहीं है तो अगेन आप एक सीरियस प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। फिर उसके बाद अनकंट्रोलेबल ग्रोथ इश्यूज भी हो सकते हैं। ख़ास तौर पर अगर आपका बिजनेस चल निकला है या आपने अपने फैमिली बिजनेस ज्वाइन किया है, कभी भी अनप्लान्ड डाइवर्सिफिकेशन या अनप्लान्ड ग्रोथ ना करें। मिसाल के तौर पर आपने बहुत से बिजनेसेस अपने इर्द गिर्द इलाकों में पाकिस्तान में देखे होंगे कि उनकी एक आउटलेट बहुत कामयाब चली, तो उन्होंने क्या किया कि मुख्तलिफ you know इलाकों में या मुख्तलिफ शहरों के अंदर जल्दी जल्दी और ढेर सारी आउटलेट्स खोल दी या अपने आप को डाइवर्सिफाई कर लिया। एट the end चूँकि वो प्लान्ड नहीं था तो अगेन लॉसेज हुए और वो सारा बिजनेस रोल बैक करना पड़ा। उसके बाद आ जाती है आपकी सिलेक्शन। अगर आपने लोकेशन बहुत पुअर सेलेक्ट की है और पुअर लोकेशन की वजह से आपकी इन्वेंट्री इश्यूज हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपका एक प्रोडक्शन यूनिट है और आपने उसके लिए कि ज़मीन किसी जगह पर अच्छी या सस्ती मिल रही है, आपने जल्दी जल्दी वहाँ अपना प्रोडक्शन यूनिट लगा लिया। पता ये चला कि उस प्रोडक्शन यूनिट तक जो सप्लाई आ रही है वो सप्लाई बहुत दूर से आ रही है और आपको ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत ज़्यादा बेयर करनी पड़ रही है। सो आपकी इन्वेंट्री इश्यूज और आपकी बैड लोकेशन आपके लिए प्रॉब्लम खड़ी कर सकती है। आपकी प्राइसिंग इनकरेक्ट हो सकती है। हो सकता है आपने प्रोडक्ट को इतना अंडर प्राइस कर दिया हो कि आपकी अपनी फाइनेंशियल और जो सेल्फ सफिशेंट आप होना चाह रहे हैं बिजनेस के अंदर, फाइनेंशियल सेल्फ सफिशेंट, वो नहीं हो पाते, या इतना ओवर प्राइस कर दिया है कि लोग आपकी प्रोडक्ट परचेज नहीं कर रहे।
ख़ास तौर पे your inability to make entrepreneurial transition, यानी आपको इस पूरे एंटरप्रेन्योरियल प्रोसेस में सीखना है, बेहतर होना है। जहाँ से आपने शुरू किया था आपके स्किल्स को इम्प्रूव होना है, आपके मैनेजेरियल हो या फाइनेंशियल हो या फिर आपके ह्यूमन या इंटेलेक्चुअल आपके पास एसेट्स हों, उनको इम्प्रूव होना है। अगर आप इम्प्रूव नहीं कर रहे हैं तो ये भी एक बहुत बड़ी मिस्टेक है और ये भी एक सेटबैक हो सकता है। इसको सॉल्व करने का बहुत आसान तरीका है। Number one, be self aware. अपने बारे में अच्छे तरीके से जानें कि आपके अंदर क्या क्या कमी बेशियाँ हैं, कौन कौन से स्किल्स हैं जो आपको सीखने हैं। नंबर टू, अपने बिजनेस को अच्छे तरीके से जान जाएं, अच्छे तरीके से समझें आपकी प्रोडक्ट क्या है, आपकी मार्केट क्या है, आपके सप्लायर्स कौन हैं, आपके कंपेटिटर्स कौन हैं और आप अपने बिजनेस को अगले पाँच से दस सालों में कहाँ देखना चाहते हैं। अपने फाइनेंशियल रिसोर्सेज को अपने पर्सनल रिसोर्सेज के साथ मिक्स मत करें, अपने फाइनेंशियल रिसोर्सेज को मैनेज करना सीखें। ख़ास तौर पे जितनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं उनको समझें कि ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या होती हैं, मेंटेन भी करें और समझें भी। उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, लोगों से सीखें, अपने साथ एफिशिएंट लोगों को शामिल करें अपनी टीम के अंदर और उनके एक्सपीरियंसेस से फ़ायदा उठाने की कोशिश करें, यानी इन अदर वर्ड्स नेटवर्किंग करें। इंडस्ट्री में जाएं और इंडस्ट्री के जितने भी एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ बैठें और देखें कि वो आपको क्या एडवाइजेस देते हैं और किस तरह से वो बिजनेस कर रहे हैं, यानी इन अदर वर्ड्स कामयाब लोगों को ऑब्जर्व करें। उसके बाद आप अपने ऊपर ज़रूर इन्वेस्टमेंट करें, अपने आप को ट्यून ज़रूर करें। आपको अपने स्किल्स को ब्रश अप करने की ज़रूरत है। उन स्किल्स में आपकी इंफॉर्मेशन सीकिंग भी हो सकती है, आपकी रिस्क टेकिंग भी हो सकती है, आपकी नेटवर्किंग भी हो सकती है, आपकी परसुएशन भी हो सकती है, आपकी परसिस्टेंस भी हो सकती है। ये सारे स्किल्स हैं, हैं तो ये सॉफ्ट स्किल्स, लेकिन बेसिकली यही आ, कामयाबी के वो की फैक्टर्स हैं जो आप किसी भी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स में देखते हैं। इन नटशेल हम ये कहना चाहते हैं कि पिटफॉल्स यानी पोटेंशियल प्रॉब्लम्स को पहले से फोरसी करें और उसका हल भी आपके जहन में होना चाहिए। This is all for today's video. अब हम एक एक्सपर्ट एडवाइस लेते हैं एंटरप्रेन्योर से और उनसे सुनते हैं कि वो क्या कहते हैं कि किस तरह की प्रॉब्लम्स को अवॉइड करना चाहिए।
जिस वक्त कोई शख्स या आप कारोबार शुरू करना चाहते हैं या करेंगे तो इसको ऑप्शन के तौर पे मत लें।
ऑप्शन तो तब होती है अगर आप ये कहें कि चलो अगर ये नहीं होगा तो फिर मैं कुछ और कर लूँगा। अब आपके पास दो ही है, ज़िंदगी के ऑप्शन दो हैं। एक ऑप्शन है कि या तो आपका जॉब देने वाले बने और या आप जॉब लेने वाले बन जाएं। अगर आपने जॉब लेने वाला वाला बनना है तो फिर वक्त ज़ाया ना करें और आप सीधा सीधा अपने जाके तो नौकरी करें और अपने बाल बच्चे पालें और अपने माँ बाप का ख्याल करें और अपने घर को चलाएं। और अगर आप चाहते हैं कि आप जॉब देने वाले बनें तो फिर आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। मैंने ये देखा है, ये बल्कि पंजाबी का मुहावरा भी है कि ਸੱਤਾਂ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਰੂੜੀ ਤੇ ਵੀ ਘਾਹ ਉੱਗ ਆਉਂਦਾ। आप एक दफ़ा जब अपने काम में लग जाते हैं तो पहला काम अक्सर औकात उसमें कामयाबी कम होती है या नहीं होती है, लेकिन उस एक्सपीरियंस से आपको पता लगता है कि आप क्या करें तो आप कामयाब होंगे। आ, मेरे एक साहब हैं जानने वाले जो कि स्टेशनरी का काम में चले गए। अब स्टेशनरी के काम में बड़ा कंपटीशन था, तो उन्होंने ये देखा कि स्टेशनरी के बजाय अगर वो केक के नीचे जो गत्ता रखा जाता है अगर वो काट के बेचने लगे तो वो उनका कामयाब हो सकता है। और इस वक्त वो पाकिस्तान के सबसे बड़े मैन्युफैक्चरर बन गए हैं उस गत्ते के जो केक के नीचे रखा जाता है। अब अब ये भला कुछ सोच सकता है, लेकिन वो उन्होंने तभी सीखा या समझा जब उन्होंने स्टेशनरी का काम शुरू किया था या पेपर का काम शुरू किया था। इसी तरह से जब आप कोई काम शुरू करेंगे उस काम के नतीजे में आपको समझ आएगी कि उस काम में वो कौन सी गुंजाइश है जो कि कोई और नहीं कर रहा, और जब वो आप काम करने लगेंगे तो उसमें यकीनन कामयाबी होगी। सो इसको साल लगता है, दो साल लगता है, तीन साल लगता है, चार साल लगता है, ये डेडिकेशन के साथ होता है। आपके ख़ानदान आपका सपोर्टिव हो, आपके आपकी जो बीवी है, आपके माँ बाप हैं, वो वो सब आपके लिए दुआएं आपके आपके लिए कर रहे हों और साथ आपकी मदद भी कर रहे हों, इंशाअल्लाह कामयाबी आपके कदम चूमेगी।